हेलो दोस्तो आज के वीडियो में आपका स्वागत है आज पीजा पूरे वर्ल्ड में फेमस है और दुनिया के लगबग सभी देशों में आज पीजा आवेलेबल है आप जानके हेरान हो जाओगे कि पीजा की खोज होने के बाद मातर कुछ लोग को छोड़कर सभी लोगों पीजा जरूर खाया है तो दोस्तो बात करते हैं मार्गरीटा पीजा की जो वर्ल्ड फेमस है उनका नाम कैसे कब और किस तरह से रखा गया था उनका सिंक्रेट जानते है इस वीडियो में जिस पर आप लोगों ने क्लिक किया है जो लोग इस वीडियो को पूरा देखेंग उनके लिए लास्ट में पीजा के कुछ अफलातून फेक्स है जो आप लोगों को शायद नहीं पता है दोस्तो पीजा को सबसे पहले 1889 में इटली के नेपल सिटी में राफेले एस्पोसिटो ने बनाया था जिनको आज अंदाजित 100 वर्षों से भी ज्यादा समय बीत गया राफेले एक बेकर थी जो वहाँ की बेकरी में काम करते थे एक बार किंग एमबर्टो और क्वीन मार्गेरिटा नेपल्स के दोर पर आ गए उनको फ्रेंच खाना बहुत पसंद था इसलिए उन्होंने ज्यादा तर फ्रेंच खाना ही सव किया गया था एक टाइम ऐसा आया कि कींग और क्वीन दोनों फ्रेंच खाना खाकर ठक गए और बोर हो गए इसलिए उन्होंने कुछ नया खाने की फरमाईश की तब राफेले एसपा सिटो को बुलाया गया चोकि वहाँ के अनुभवी बेकर थे तब राफेले ने इन दोनों के लिए इटालियन फ्लेक के र जलिए इस पीजा का नाम मारगेरीटा पीजा रखा गया यह पीजा आज भी दुनिया बर के खाये जाने वाले पीजा में सबसे लकप्रिये और पेमस ह। चाहे पीजा हट, डोमिनोज या लापिनोज, मार्गेरिटा सबसे स्पेशल पीजा माना जाता है तो कुछ इस प्रकार मार्गेरिटा पीजा का नाम रखा गया चो कि वो दुनिया का सबसे पहला पीजा था चो राफेले ने बनाया था अब जो लोग लास तक वीडियो देख रहे हैं उनके लिए पीजा के कुछ अफलातुन फैक्स हो जाए फैक्ट नमबर वन, अमेरिका में एक सेकंड में 350 स्लाइस पीजा खाया जाता है अमेरिकन्स पीजा खाना बहुत पसंद करते हैं और नेशनल एसोसियेशन ओफ पीजा के मताबिक अमेरिकन्स रोजाना सो एकर के बरोबर पीजा खाते है फैक्ट नमबर टू, दुनिया के सबसे महेंगा पीजा बार हजार डॉलर का है, ये कोई मामूली पीजा नहीं है, इससे स्पेशल इंडिडियन से साथ बनाया जाता है फैक्ट नमबर थ्री, अमेरिका के 36-35 लोग ब्रेकफास्ट में पीजा खाते है, अमेरिकन्स पीजा को ही सबसे बेस्ट ब्रेकफास्ट और मील मानते है फैक्ट नमबर चार, 2001 में पीजा स्पेश यानि की अंत्रिक्ष में बेजा गया था, रश्यन स्पेश एजनसी को एक मिलियन डॉलर दिया गया था, सिफ 6 इंच पीजा की डिलेवरी करने के लिए मैं आशा रखता हूँ कि ये वीडियो काफी नोलेज़ फुल रही होगी, मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और एड्यूकेशनल वीडियो अप्लोड करता हूँ, अगर वीडियो बेस लगा तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना भी बूलना मत, तन्यवाद मिलते हैं अगल वीडियो में